Hello dear students, hope you are doing great. Kavita is here channel की इस वीडियो में आज आप जानेंगे एग्जाम हॉल में MCQ exam pattern को कैसे अटेम्प्ट करें। इससे रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। So let's start the video. Video प्रारंभ करने से पहले आप सभी के लिए एक इम्पॉर्टेंट मैसेज। इस साल के एग्जाम में अपीयर होने से पहले आप कोरोना वैक्सीनेशन जरूर करा लें, जो सिर्फ आपकी सुरक्षा नहीं बल्कि दूसरों की सुरक्षा भी सुनिश्चित करेगी। ये आपकी सिर्फ नैतिक नहीं बल्कि महत्वपूर्ण राष्ट्रीय जिम्मेदारी भी बनती है। Tip number 1, before attempting full paper read carefully. कि क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करने से पहले ध्यानपूर्वक कम से कम 2 बार जरूर पढ़ें। Second one, after reading divide your question paper into 3 parts, A, B and C. A equal to 50%, B 30% and C 20%। 50% है easy to common question, 30% है easy to moderate question and 20% absolutely tough questions. तो नो डाउटली कि सबसे पहले आपको सेक्शन ए that's mean 50% से ही शुरुआत करनी है, जिससे आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता जाएगा। Tip number 3, very very important, don't do as increasing and decreasing order. कि ना ही क्वेश्चन पेपर बढ़ते क्रम में और ना ही घटते क्रम में करें। इससे क्या होगा कि अगर क्वेश्चंस आपको आएंगे तो आप ओवर कॉन्फिडेंट होते चले जाएंगे और अगर नहीं आएंगे तो वहीं पर डीमोटिवेट हो जाएंगे। इसलिए कैसे करें ऑलरेडी हम आपसे डिस्कस कर चुके हैं। टिप नंबर 4 कि क्वेश्चन पेपर में एन स्क्वायर फैक्टर का विशेष ध्यान रखिए। प्लीज ध्यान दीजिएगा, मोस्टली स्टूडेंट्स इसी में गलती करते हैं कि अगर क्वेश्चन पेपर में नेगेटिव मार्किंग है तो इसका विशेष ध्यान आपको रखना है। साथ ही क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चंस में नहीं के ऑप्शंस, that's mean no के भी ऑप्शन पर विशेष ध्यान दें। जल्दी जल्दी में ये छोटी छोटी मिस्टेक्स हमसे जनरली हो जाती हैं। टिप नंबर 5, क्वेश्चन पेपर में tick, solve question and OMR में साथ ही रेलिवेंट सर्कल फिल करते जाएं। टिप नंबर 6, OMR sheet. अब इसके रिगार्डिंग कौन कौन से क्वेश्चंस हैं वो आपको देखने जरूर चाहिए। फर्स्ट वन, सर्कल को फुल डार्क करें। नेक्स्ट, OMR में सर्कल में कहीं भी क्रॉस का साइन, कोई भी ब्लेड, कोई भी स्क्रैचिंग, इरेजर या वाइटनर, एनी शार्पनर यूज्ड ना करें। नेक्स्ट वन, इंस्ट्रक्शंस में दिए गए पेन कलर का ही यूज करें, मल्टी कलर्स का नहीं। नंबर 4 कि sequence number and right question number का विशेष ध्यान रखें। सही सीक्वेंस और सही डायरेक्शन पार्ट्स के अकॉर्डिंग ही अपने रिस्पॉन्स फिल करें। टिप नंबर 7, क्वेश्चन ना समझ आने की कंडीशन में 50-50 या एलिमिनेशन मेथड्स यूज करें। इससे आपके आंसर सही होने की प्रोबेबिलिटी इंक्रीज्ड होगी। टिप नंबर 8, जब कुछ भी समझ ना आ रहा हो तो लास्ट कंडीशन में ऑप्शन A to D में मोस्ट लाइकली B या C का सिलेक्शन करें। इवनली ऑप्शंस A to E की कंडीशन में आप चाहें तो E पर टिक कर सकते हैं। इनके सही होने की पूरी पूरी संभावना होती है। टिप नंबर 9, मोस्ट लाइकली ये ऑप्शन सही होते हैं। For example all of the above या नन ऑफ the above. साथ ही सबसे अलग ऑप्शंस या सबसे बड़े ऑप्शंस पर भी विशेष ध्यान दें, क्या पता इससे आपका आंसर सही हो जाए। Tip number 10, last of all but not least, last में कोशिश करें एटलीस्ट 5 से 7 मिनट की रिवीजन अवश्य करें, जो किसी भी तरह की एग्जाम की सबसे महत्वपूर्ण स्टेज है। इससे आपके सफल होने की गारंटी बढ़ जाती है।